Hello friends, welcome to our YouTube channel PCMB digital Gurukul. आज हम class 10th के मैथ सब्जेक्ट की वर्कशीट नंबर 5 करेंगे, जिसकी डेट रहेगी 14 जुलाई। ठीक है, तो let's start. आज की शीट का हमारा सब्जेक्ट रहेगा कार्टेशियन प्लेन। कार्टेशियन प्लेन में इंपॉर्टेंट टर्म्स क्या हैं वो देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट टर्म्स रहेंगे इसमें कार्टेशियन प्लेन क्या होता है, हॉरिजॉन्टल लाइन क्या होती है, वर्टिकल लाइन क्या होती है, क्वाड्रेंट्स क्या होते हैं, ओरिजिन क्या होता है, एक्स एक्सिस क्या होता है, वाई एक्सिस क्या होता है, कोऑर्डिनेट्स क्या होता है, एब्सिसा क्या होता है और ऑर्डिनेट क्या होता है। ठीक है, तो पढ़ते हैं कार्टेशियन प्लेन। ठीक है, इसमें सबसे पहले बोलता है how can I tell the position of a dot on the paper to my friend. अब जैसे एक पेपर पे डॉट लगाया तो ये बोल रहा है कि मैं अपने दोस्त को कैसे बताऊंगा कि, कि ये पॉइंट कहाँ है, तेरे को भी अगर किसी अदर, अदर पेपर पे लगाना हो तो तुम कैसे लगाओगे। तो इसको क्या करना पड़ता है, locating a point on Cartesian plane can help, let us learn about it. तो पॉइंट को अगर कार्टेशियन प्लेन में हम लोकेट करेंगे तो हमें हेल्प मिलेगी। अब ये कैसे होता है कार्टेशियन प्लेन में, तो इसको देखते हैं। ठीक है, तो ये बोलता है I also want to locate position of a student in a class and location of my home in the locality. तो ये बोल रहा है कि मैं अपन, मैं भी यही चाहता हूँ कि पोजीशन एक स्टूडेंट की क्लास में फाइंड करूँ और अपने location of my home in locality वो भी पोजीशन फाइंड करूँ। ठीक है, लोकेट करना चाहता है, लोकेट। तो एक क्लासरूम सिटिंग अरेंजमेंट 0 से लेके 3 और 1 2 3 4, तो 3 2। अब देख लेते हैं क्या चक्कर है, क्या कार्टेशियन प्लेन है, क्या कहते हैं इसमें। कार्टेशियन प्लेन में, अ, दो लाइनें होती है, जनरली दो लाइनें होती हैं कार्टेशियन प्लेन में। एक को हॉरिजॉन्टल लाइन कहते हैं, ये जो ब्लू वाली है ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, ठीक है, और ये जो वर्टिकली है इसको वर्टिकल लाइन कहते हैं, रेड वाली को वर्टिकल लाइन कहते हैं। ठीक है, हॉरिजॉन्टल हो गया आपका, और जहाँ ये दोनों लाइनें मिलती हैं उसको पॉइंट को बोलते हैं ओरिजिन। ओरिजिन बोले तो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस दोनों 0 0 पे रहेंगे। हॉरिजॉन्टल लाइन एक्स एक्सिस बोलते हैं, वर्टिकल लाइन को वाई एक्सिस से डिनोट करते हैं। जैसे यहाँ शो कर रखा है, वर्टिकल लाइन ये रेड वाली वाई एक्सिस है आपकी और हॉरिजॉन्टल लाइन एक्स एक्सिस है। ठीक है, ब्लू वाली एक्स एक्सिस और, अ, ये रेड वाली वाई एक्सिस। तो पहले एक्स एक्सिस का पॉइंट, पहले जो पॉइंट होता है पॉइंट में दो डिजिट होंगी, जैसे 0 0 है, ये 0 डोनेट करेगा एक्स और ये वाई डोनेट करेगा 0। ठीक है, और ये जो फर्स्ट सेकंड थर्ड और ये फोर्थ है, ये क्वाड्रेंट होंगे, चौथाई भाग जैसे बोलेंगे हम। जैसे एक स्क्वायर के, मतलब एक स्क्वायर के 4 पार्ट्स कर देंगे हम इक्वली इक्वली, तो क्वाड्रेंट हो जाएंगे, चार हिस्सों में हो जाएंगे ये।
हाँ, तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या होता है, एक्स एक्सिस भी पॉजिटिव होता है, वाई एक्सिस भी, मतलब जीरो से राइट हैंड साइड ये जो एरिया रहेगा एक्स एक्सिस का पॉजिटिव रहेगा और अपर एक्सिस ये, ये भी इसका पॉजिटिव रहेगा, ठीक है। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो पॉइंट होगा वो प्लस प्लस रहेगा। सेकंड क्वाड्रेंट में एक्स जो होगा वो माइनस रहेगा और वाई प्लस रहेगा, तो सेकंड क्वाड्रेंट में माइनस प्लस, ठीक है। थर्ड क्वाड्रेंट में दोनों माइनस रहेंगे, एक्स का पॉइंट भी और वाई का पॉइंट भी, क्योंकि एक्स का पॉइंट इधर लाई करेगा और वाई का नीचे, तो नीचे वाई नेगेटिव हो जाएगा। और फोर्थ क्वाड्रेंट में एक्स तो पॉजिटिव रहेगा और वाई नीचे है तो वाई नेगेटिव रहेगा, ठीक है। तो प्लस प्लस पॉइंट है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट, माइनस प्लस है तो सेकंड क्वाड्रेंट, माइनस दोनों माइनस है तो थर्ड क्वाड्रेंट और प्लस माइनस है तो फोर्थ क्वाड्रेंट, ठीक है। अब जैसे कि ये वन थ्री है तो वन थ्री पॉइंट कहाँ आएगा, प्लस प्लस है फर्स्ट क्वाड्रेंट में, ठीक है। अब जो पॉइंट वन है ये एक्स एक्सिस पे जो वन पॉइंट है इसको बोलेंगे एब्सिसा, ठीक है। मतलब एक्स पॉइंट पे जो वैल्यू है उसे बोलेंगे हम एब्सिसा, ठीक है। और जो वाई की वैल्यू थ्री है ये वाई एक्सिस पे, तो इसे बोलेंगे ऑर्डिनेट। बस यही पॉइंट थे मेन। अब इसके क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है। Horizontal line drawn to determine the position of any point in the Cartesian plane. तो हॉरिजॉन्टल लाइन को आप क्या बोलते हो, ये भी बताया था मैंने, एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस बोलोगे, ठीक है, ठीक है, एक्स एक्सिस। फर्स्ट का आंसर हो जाएगा X axis. Vertical line drawn to determine the position of any point in the Cartesian plane, इसको बोलोगे आप वाई एक्सिस, वाई एक्सिस, ठीक है। सेकंड का answer, each part of the plane formed by these two lines, each part को क्या बोलेंगे, जो दो लाइनों से फॉर्म बनेगा हर पार्ट को बोलेंगे क्वाड्रेंट। क्या बोलेंगे, क्वाड्रेंट, ये बोलेंगे क्वाड्रेंट, ठीक है। थर्ड का आंसर हो जाएगा क्वाड्रेंट, हर चौथाई भाग को बोलेंगे क्वाड्रेंट, ठीक है। और फोर्थ का आंसर क्या हो जाएगा, the point where two lines intersect, तो पॉइंट को क्या बोलते हैं, ओरिजिन। फोर्थ का आंसर हो जाएगा ओरिजिन, ठीक है। तो ये फिल इन द ब्लैंक्स हो गए। क्वेश्चन टू है, the coordinates of B, B point के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, तो बी पॉइंट कहाँ है हमारा, ये बी पॉइंट है, ठीक है। बी पॉइंट के कोऑर्डिनेट क्या होंगे, एक्स पहले देखते हैं, तो एक्स पे है माइनस फाइव, बी पॉइंट देखो आप सेकंड क्वाड्रेंट में तो माइनस प्लस होगा, और वाई देखेंगे बाद में तो वाई क्या है बी पे, ये टू, तो five two, five comma two point हो जाएंगे बी के। The coordinates of C, C point कहाँ है, ये फोर्थ क्वाड्रेंट में, फोर्थ क्वाड्रेंट में प्लस माइनस होते हैं, तो एक्स पहले देखेंगे तो प्लस फाइव और वाई देखेंगे तो माइनस फाइव, तो ये कोऑर्डिनेट्स ऑफ सी हो जाएंगे। सेकंड का आंसर हो जाएगा, सी के कोऑर्डिनेट हो गए, ये बी के coordinates. The points identify by the coordinates minus three minus five, minus three minus five both minus है तो थर्ड क्वाड्रेंट में, थर्ड क्वाड्रेंट में माइनस फाइव ये है, minus three minus five sorry minus three ये है और माइनस फाइव ये ई पॉइंट, तो ई पॉइंट हो जाएगा ये आंसर इसका। तो होप गाइज आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.